दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन सिखेंगे काउंटी फोर समेब इसके लिए मेरे पास ये एक डेटा है मैं सबसे पहले क्या करूंगा अगर किसी की मेरे को ये जैसे मैंने उपर से लेकर के नीचे थे कि इस कोलम को सेलेक्ट कर लिया और इसकी जो कॉंटीटी है वो मैं देख रहा हूं या नीचे 256 आ रही है ये काउंट बता रहे है 256 आप इस तरह से भी ये डेट नीचे आप इस तरह से भी आप टास्क बार के अंदर देख सकते हैं कि count कितनी बता रहा है 256 और या मैंने serial number में भी डाल रहा है कि यह कितने है 256 और इसके अलावा जैसे अपन count का formula लगाएंगे count और value 1 के अंदर जैसे आप कोई सा भी sales select कर लीजिए जैसे मैंने d column select किया है column को select करके और bracket बन करके एंटर करूँगा मैं यह bracket बन और एंटर तो इसने count बता दिये 256 जिसकी quantity है column की हुआ है 256 उसके बाद में जैसे मैं इसमें से कम करूँगा जैसे मैंने यहां से delete किया तो यह हो गया 255 यहां नीचे से और कुछ Excel delete कर दे एक से कोई data delete करता हूँ तो और वापस कम इस तरह से यह तो हो गया count का और उसके बाद मैं देखते है count if जैसे यह कोई data है मेरे पास उस data के अंदर keyboard, mouse, ram, hard disk अगर मैं count if का formula लगा हूँ जैसे मेरे पास यह count if है और मैं keyboard का अगर निकालों कि यह keyboard कितनी बार है count if range के अंदर मैं ने जिसमें keyboard है उस पूरे column को select कर लिया, column को select करने के बाद में comma और criteria है मेरा वो है keyboard या तो मैं keyboard को select कर सकता हूँ इदर cell को या मैं keyboard को inverted comma के अंदर type कर सकता हूँ बस ध्यान रहे spelling का, मैंने type किया keyboard और bracket बन किया तो यह keyboard की जितनी quantity है वो बता देगा keyboard कितनी बार है यह 32, count ओकर क्या रहा है, 32, इस column के अंदर जो keyboard नाम है वो 32 बार है या इसको आप इस तरह से एक दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं, control shift L के साथ, जैसे control shift L करोगे तो इस पे filter लग जाएगा और filter से आप देख सकते हो, मैं यहाँ पे keyboard सेलेक्ट करूँगा शिर्फ, keyboard मैंने सेलेक्ट किया, ok किया, और अब मैं नीचे अगर इसके count देखूँ, यह कितनी बार आ रहा है 32, तब इस तरह से भी इसको count कर सकते हैं, यह अपने verify कर लिया, कि count के formula का, कि यह 32 है, जो सही है इससे पता चल गया, कि यह 32 जो आ रहा है, जो भी quantity आई है, keyboard की, इसी तरह से आप mouse रहे हैं, जिसकी भी आपको quantity चीए है, वो आप ले सकते हैं अब जिससे मेरे पास यह keyboard है, इसकी offline price है 300, यह online price जो एक जगए 400, और एक नीचे price है, वो है 290 है, इसकी price अलग अलग है, अगर सेम होती तो मैं उसको 32 से multiple कर दे था, जिससे उसकी पूरी value आ जाती, और अभी मेरे पास अलग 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 इसकी price है, तो मैं इसके लिए क्या करूँगा, समीप का formula लगाउँगा तो मैं क्या करूँगा, समीप का formula लगाने के लिए समीप, समीप और समीप के बाद में, ब्रेकिट ओफन, रेंज, रेंज के अंदर मुझे लेना है, जिस के अंदर, जिस चीज का मैं सम करूँगा, जो product है, उस cell को select करना है मुझे, जैसे मैंने B को select कर लिया, B से B, फिर comma, फिर criteria लेना है, criteria लेना है, हुआ है मेरा keyboard, मैं उसको select भी कर सकता हूँ, या inverted comma के अंदर, टाइप की, उसके बाद में comma, और फिर है sum range, sum range, जिस column का आपको sum करना है, जैसे मुझे sell price, इसका sum करना है, तो मैं इसको select कर लोगा, और bracket बंद, अब मैं देखूंगा, तो इसकी price आ गई, वो है 9570 रुपे, quantity है, वो है 32 और उसकी price वो है 32 की जो है 9570, इसको भी आप check करने के लिए, आप filter लगा करके देख सकते हो, जैसे ये quantity तो है 32, और इसकी sell price total है, जो है 9570, इसको verify करने के लिए, आप control shift L के साथ में, इसका filter लगा के चेक कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पहले select करूंगा keyboard, उसके बाद में जो sell price है, उसको select करके देखूंगा, इसकी total कितनी आ रही है, इसकी जो sum में वो आ रही है, 9570, मतलब कि formula जो लगा है वो सही है, आशा करता हूँ, यह formula आपको समझ में आ गया होगा, county for samif, और मेरे पुराने वीडियो भी अगर आपको देखने हैं, तो पुराने वीडियो के link है, जो description में मिल जाएंगे, वासे आप पुराने वीडियो देख सकते हैं, वासे झाला आपकोőlा प्टार आपकोशफच candidate MA को समझ में आपकोश समझ में आपकोशने हैं समझ में अपकोशLike के वीडियो के पक्राईटिक All rates Cleveland